तेजस विमान होने वाला है और ताकतवर, 70 किलोमीटर दूर बंकरों को करेगा तबाह। आखिर चीन और पाकिस्तान की क्यों बच जाती है इस योद्धा से पुंगी? तेजस क्यों है दुनिया का अजूबा? दोस्तों, स्वदेशी हल्के लड़ाकू विमान तेजस की क्षमता को और बढ़ाने के लिए भारतीय वायुसेना ने फ्रांस से हैमर मिसाइलों की खरीद का ऑर्डर दिया है। अब आपको हम कुछ और आगे बताएं उससे पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि आखिर ये हैमर मिसाइल है क्या। तो दोस्तों, आपको बता दें कि हैमर का मतलब है highly agile modular munition extended range. जी हाँ, आपको बता दें कि ये मिसाइलें 70 किलोमीटर से अधिक की दूरी पर किसी भी मजबूत बंकर या जमीनी लक्ष्य को निशाना बनाने में सक्षम है। आपको बता देना चाहते हैं कि चीन के साथ जारी गतिरोध के बीच वायुसेना ने सरकार से मिले आपातकालीन खरीद के अधिकार का प्रयोग करते हुए इन मिसाइलों का ऑर्डर दिया है। दोस्तों, वीडियो को हम आगे शुरू करें उससे पहले हम आपको इतना बता देना चाहते हैं कि तेजस विमान उन विमानों में से है जिन्हें दुनिया का सबसे खतरनाक विमान कहा जाता है और ये भारत का विमान है। और आपको हम बता दें कि चीन और पाकिस्तान जैसे देश इस विमान से खौफ खाते हैं। तो दोस्तों, चलिए आपको इस वीडियो में हम बताएंगे कि आखिर इन दोनों देशों की क्यों इस योद्धा से पूंगी बच जाती है और आपको बताएंगे कि आखिर तेजस में ऐसी क्या खास बात है कि इसे आज भी दुनिया का अजूबा कहा जाता है और उस सब के बारे में आपको हम विस्तार से बताएंगे जो हमारे वायुसेना ने इस विमान को लेकर इतना बड़ा एक्शन लिया है। तो चलिए बिना कोई भी वक्त गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, भारतीय वायुसेना ने हैमर मिसाइलों की पहली खेप राफेल विमानों के लिए उस समय हासिल की थी जब फ्रांस से इनकी आपूर्ति प्रारंभ हुई थी। चीन के आक्रामक रुख के मद्देनजर उस समय फ्रांस बेहद कम समय में हमारे राफेल विमानों के लिए इन मिसाइलों की आपूर्ति के लिए राजी हो गया था। फ्रांस ने इन्हें अपनी वायुसेना और नौसेना के लिए डिजाइन किया था। बता दें कि भारतीय वायुसेना में तेजस की दो स्क्वाड्रन पहले से संचालन में है। तेजस को पाकिस्तान और चीन के संयुक्त उपक्रम जे एफ सेवनटीन लड़ाकू विमान से कहीं अधिक सक्षम माना जाता है। हैमर मिसाइलों के साथ तेजस की क्षमता और अधिक बढ़ जाएगी। दोस्तों, आपको बता दें कि भारतीय सशस्त्र बलों ने सरकार से मिली आपातकालीन खरीद शक्तियों का व्यापक रूप से उपयोग किया है ताकि दोनों मोर्चों पर दुश्मन के किसी भी दुस्साहस या आक्रमण से निपटने के लिए खुद को आवश्यक हथियारों से लैस किया जा सके। जी हाँ, भारतीय वायुसेना स्वदेशी L तेजस लड़ाकू विमान का पुरजोर समर्थन कर रही है। वायुसेना की निगाहें एलसीए मार्क टू और डीआरडीओ द्वारा इसके लिए विकसित किए जा रहे एएमसीए पर भी टिकी हैं। दोस्तों, आगे आपको कुछ भी कहें उससे पहले एक बार इस खतरनाक योद्धा के बारे में जान लीजिए कि आखिर इसकी खासियत क्या है। तो दोस्तों, एक ऐसा विमान जिससे चीन से लेकर पाकिस्तान सब थर्रा उठते हैं, उसमें क्या ऐसी बात है, आइए आपको बताते हैं। दोस्तों, तेजस विमान की खासियत इसकी रफ्तार और इसका हल्का वजन है। सबसे बड़ी बात यह है कि देश में तैयार किए गए तेजस की गिनती दुनिया के चंद सबसे खतरनाक लड़ाकू विमानों में हो रही है। करीब 9 टन के वजन वाला तेजस एक सुपरसोनिक फाइटर जेट है जो 15 किलोमीटर की ऊंचाई तक उड़ सकता है। और दोस्तों, ये अपने आप में ही बहुत बड़ी बात है। एच ए एल ने नए तेजस विमान को जैमर प्रोटेक्शन तकनीक से लैस किया है ताकि दुश्मन की सीमा के करीब उसका कम्युनिकेशन जाम न हो पाए। दोस्तों, इसके निचले हिस्से में एक साथ 9 तरह के हथियार लोड और फायर किए जा सकते हैं। इन हथियारों में हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल, हवा से धरती पर मार करने वाली मिसाइल, हवा से पानी पर हमला करने वाली मिसाइल, हवा से हवा में दूसरे लड़ाकू विमानों को मारने वाली लेजर गाइडेड मिसाइल, रॉकेट और बम शामिल हैं। जी हाँ, आपको बता दें, इसकी निर्माता कंपनी यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी एच ए एल और भारतीय वायुसेना के बीच इन नए फोर एंड हाफ जनरेशन के हल्के लड़ाकू विमान यानी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के उत्पादन को लेकर समझौता किया जाएगा। जानकार बताते हैं कि 3 साल पहले ही वायुसेना ने एच ए एल को तेजस विमानों के लिए आदेश दिया था, जिसके तहत कई तेजस विमानों को वायुसेना के लड़ाकू विमानों में शामिल भी किया गया है। जी हां, आपको बता देना चाहते हैं कि एक ऐसा विमान जिसके अंदर ना ही सिर्फ हवा में मार करने वाली क्षमता है, बल्कि हवा से धरती पर मार करने वाली क्षमता है, हवा से पानी में हमला करने वाली क्षमता है और हवा से हवा में दूसरे लड़ाकू विमानों को मारने वाली भी क्षमता है। तो आप समझ जाइए कि ये विमान कितना खतरनाक हो सकता है। दोस्तों, रक्षा मामलों के विशेषज्ञ के अनुसार रक्षा मंत्रालय को एच ए एल के साथ इसके उत्पादन को लेकर अनुबंध करने में 3 साल से अधिक का समय लग गया। आपको बता दें कि रक्षा उत्पादन के सबसे बड़े लोक उपक्रम यानी एच ए एल ने वर्ष 2018 के मार्च महीने में इसकी निविदा सरकार को सौंपी। आपको बता दें कि रक्षा मामलों के विशेषज्ञ के अनुसार पिछले 2 सालों से सरकार और एच ए एल के बीच तकनीक और कीमत को लेकर बातचीत होती रही। रक्षा विशेषज्ञ का ये भी कहना है कि ये विमान भारत का पहला स्वदेशी लड़ाकू विमान है। जी हाँ, आपको बता दें कि जिसमें 50% से अधिक कलपुर्जे भारत में ही निर्मित है। और ये गर्व करने वाली बात है दोस्तों कि हम अपने ही देश में ऐसे खतरनाक विमान को डेवलप कर रहे हैं और आत्मनिर्भरता की ओर हम इस तरह से इस तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। दोस्तों, रक्षा विशेषज्ञ ये कहते हैं कि जब तक पूरी खेप तैयार होने की स्थिति में आएगी, इस विमान में स्वदेशी कलपुर्जों का प्रतिशत 60 तक पहुंच जाएगा। भारत के रक्षा मंत्रालय से इस संबंध में जारी किए गए एक बयान में यह कहा गया कि कुल मिलाकर तिरासी हल्के लड़ाकू विमान का ऑर्डर दिया गया है, जिसमें तिहत्तर तेजस मार्क वन ए और दस Tejas mark one A trainer या प्रशिक्षण विमान है। जी हां, मंत्रालय का ये कहना है कि पूरी खेप की कीमत 45 करोड़ छह सौ छियानवे रुपए है। रक्षा विशेषज्ञ के अनुसार एक तेजस मार्क वन ए लड़ाकू विमान की कीमत 550 करोड़ रुपए है, जो सुखोई थर्टी एम के आई लड़ाकू विमान से 120 करोड़ रुपए अधिक है। सुखोई विमानों का उत्पादन भी एच एल ए ही करती है। दोस्तों, आपको बता दें, तेजस में जिस नई तकनीक का इस्तेमाल किया गया है वो क्रिटिकल ऑपरेशन क्षमता के लिए एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन्ड रडार यानी इलेक्ट्रॉनिक रूप से scan radar beyond visual range missile electronic warfare suite और एयर टू एयर रिफ्यूलिंग की व्यवस्था है। जी हाँ, ये विमान दूर से ही दुश्मन के विमानों पर निशाना साध सकता है और दुश्मन के रडार को भी चकमा देने की क्षमता रखता है। ये विमान उतने ही हथियार और मिसाइल लेकर उड़ सकता है जितना इससे ज्यादा वजन वाला सुखोई विमान। जी हाँ, और इसीलिए इसे खतरनाक योद्धा की श्रेणी में रखा गया है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। ये खबर आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर दीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद।
होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करें। ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आगे भी देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आपके कोई सवाल या सुझाव है तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।